एक आदमी वृंदावन में आंख मूंद करके बैठा था। एक बाबा वहां आए तो उन्होंने पूछा कि तू आंख बंद करके क्यों बैठा है? तो उसने कहा कि मैंने सुना है आंख बंद करके भगवान का ध्यान किया जाता है। तो बाबा ने हंसते हुए उस व्यक्ति से कहा कि अरे बावरे, तूने जीवन में जितने भी ध्यान पुण्य दान किए होंगे, आज उन सब का ही प्रताप है कि तू वृंदावन में बैठा है। और यहां आकर के आंख बंद कर लेना ये तो सबसे बड़ी अज्ञानता है, क्योंकि वृंदावन आंख बंद करने का स्थान नहीं है, ये तो आंख खोल कर के श्री ठाकुर को निहारने का स्थान है। जोलो तोहे नंद को कुमार नहीं देख पर्यो, तोलो तू बैठ के ब्रह्म को विचार ले। जब तक तुझे नंद का कुंवर दिखाई नहीं दे रहा है तब तक तू आंख बंद करके पुकार ले जितना पुकारना है, क्योंकि जब तुझे जिस दिन जिस क्षण वो दिख जाएगा तो फिर ये आंखें कभी बंद नहीं होंगी। आंखें बंद हो या खुली हो, तुमको हर स्थान पर वही वही दिखाई देगा।